Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Hare Ram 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 Hare
Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare Ram Hare Ram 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 Hare
हरि बोल हरि बोल माता जी एंड प्रभु जी।
Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare.
जब कभी भी हमारा जप हो जाता है, फिर फिर जब कभी भी अगर हमारा जप हो जाता है, थोड़ी देर के लिए आपका जप विराम करो। जब जैसे ही जब हम लोग स्टार्ट स्टार्ट करें, आरंभ करें, हम क्या बोले? जय Shri Krishna चैतन्य प्रभु नित्यानंदा Shri अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। जैसे ही हमारे 108 माला खत्म, यानी 108 बार Hare Krishna मंत्र हम जप लिए, फिर से हम लोग जय Shri Krishna चैतन्य प्रभु नित्यानंदा Shri अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। तो ये एक मंत्र पढ़ के हमको ध्यान पूर्वक 10 मिनट जप करना है, ठीक है ना। ध्यान पूर्वक, बिल्कुल किसको मालूम कल क्या होने वाला है। ऐसा बोलना कि भैया प्रभु मेरी ये आखिरी सांस है, इसलिए मैं आपका जुड़ रहा हूँ, मेरे को नहीं मालूम इसके बाद में मैं कहाँ जाता हूँ, मेरे को कहीं नहीं जाना चाहिए, सिर्फ मैं आपके चरणों में आना चाह रहा हूँ हे भगवान। तो वो तड़पना चाहिए। ऐसा नहीं है फॉर्मेलिटी प्रभु जी बोल दिए Hare Krishna मंत्र हम भी पढ़ रहे, नहीं ना, भगवान को कनेक्ट कर रहे हैं ये टाइम पे हम पूरा सब चीज़ ध्यान पूर्वक हम लोग 10 मिनट पहले कोशिश करो क्लास में ज्वाइन करने की, हम लोग सब माला जपेंगे, ठीक है ना। वेरी एक्सलेंट, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अच्छा सा जो आप लोग हम लोग जा सब लोग ज्वाइन करे हैं, तो अब हमारा अध्याय आरंभ करेंगे। बहुत अच्छा अध्याय है आज, बहुत अच्छा अध्याय है। और <clears throat> कक्षा के अंत में आप सबको मालूम एक छोटा सा 10 मिनट का अच्छा सा पीपीटी है, वो भी देखेंगे। मुक्ति क्या है प्रभु जी, हम लोगों को यह मुक्ति क्या हुआ, हर कोई मुक्ति के पीछे भाग रहा है, मुक्ति भी देखेंगे, ये ए बी सी डी क्या है वो भी देखेंगे आज, डेफिनेटली देखेंगे। एंड <clears throat> जो हमारा अध्याय अभी आरंभ करेंगे। आप सभी का स्वागत है सुबह सुबह ISKCON Mangaluru की तरफ से, जो हम लोग 18 दिन का अध्याय Bhagwat Gita समझने की कोशिश कर रहे हैं। डेली सुबह में उठ के हे भगवान Krishna हमको ये संदेश, गीता का संदेश क्या है जो हमारे को दे रहे हैं, क्या ये हमारे निजी जीवन के लिए काम में आएगा या नहीं तो ये सिर्फ ये Bhagwat Gita का Knowledge ऋषि मुनियों के लिए है? क्या हम हम तो गृहस्थ जीवन में हैं, क्या हमारा भी उद्धार हो सकता क्या Bhagwat Gita के माध्यम से? यस, कहाँ पे बोला गया? Bhagwat Gita में। अभी हम लोग आज के अध्याय में हम ये देखेंगे हम कर्म कैसा करना, कर्म के बारे में मालूम हो गया, अच्छे कर्म बुरे कर्म। अब भगवान क्या बोल रहे हैं, बुद्धि के बारे में भी मालूम हो गया। अब आपको आज का वेरी एक्सीलेंट अध्याय है। अगर ये अध्याय हम धीरे धीरे से हमारे जीवन में उतार लिए, then गृहस्थ जीवन में भी भगवत धाम जा सकते। भगवान स्वयं बोल रहे हैं, ठीक है ना। सन्यासी बनना नहीं है आपको, आप बढ़िया सा गृहस्थ जीवन में रहते हुए मेरे पास में आ सकते हो।
यस, आप सभी का स्वागत है। सब लोग दर्शन कर लो राधा गोविंद जो हमारे ISKCON Mangaluru मंदिर के हम्म, भगवान हैं। और आप में से कोई भी अगर भजन करना है तो या तो आप हमारे मनीष प्रभु को थोड़ा सा पहले ही बोल दो, हाँ, और एल्स अगर कीर्तन करना भी है तो आप हैंड रेज कर सकते हैं, ठीक है ना। आज, आज की अध्याय, आज का अध्याय हम लोग स्टार्ट करेंगे Guru प्रणाम Mantra के साथ में। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम अज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै Shri गुरुवे नमः। ये Mantra का अर्थ क्या है? हम तो Mantra पढ़ रहे हैं, हम बोल रहे हैं Guru को, हे Guru मैं घोर अंधकार में जन्म लिया था, हाँ, मैं और मेरा आध्यात्मिक, मेरे आध्यात्मिक Guru ने मुझे ज्ञान की मशाल से यानी टॉर्च से, जैसे हम अंधेरे में रहते हैं कुछ भी नहीं दिखता, यहाँ तक कि हमारा हाथ हमको नहीं दिखता, हाँ, लेकिन जैसे ही थोड़ी सी भी रोशनी आ गई सब चीज़ दिखने लगता क्लियर क्लियर। तो वैसे ही मैं तो समझ रहा था मैं बहुत बड़ा ज्ञानी हूँ, लेकिन रियल ज्ञान मेरे को भगवत धाम जाना है ये मेरे को नहीं मालूम, और भगवत धाम जाने के लिए क्या रास्ता है वो मेरे Guru ने बताया है। तो यानी मेरा अज्ञान भरा जीवन, हाँ, में क्या करे, टॉर्च डाल के आप पूरी रोशनी कर दिए और मेरे आंख, मैं तो सो रहा था, मेरी आंख खोल दिए। ये Mantra का मीनिंग है। मैं उन्हें मी-, विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। बार बार हमको Guru के प्रति समर्पण भावना रहना चाहिए। ये ज्ञान अगर होना है तो अर्जुन क्या बोले, शिष्यास्ते हम शादिमाम त्वाम प्रपन्नम, मैं तुम्हारा शिष्य हूँ, मेरे कर्पण दुर्बलता के कारण, मेरे जो भी है दुर्बलता को प्लीज प्लीज भगवान अब मैं आपका शिष्य बन गया हूँ। तो शरण में जाना चाहिए, भगवान की शरण से ही भगवान का ज्ञान प्राप्त होता है, ठीक है ना। अब हम और एक जो हम लोग रेगुलर पढ़ते हैं Mantra, वो क्या है, उसको कीर्तन में भी गा सकते हैं क्या? यस। नमा ओम विष्णु पदाय Krishna पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते।
विष्णुपदाय Krishna पृष्ठाय भूतले भक्ति वेदांत स्वामी नामिने
सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे।
सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे।
जय Shri Krishna चैतन्य प्रभु नित्यानंदा Shri अद्वैता गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare. आप सभी भी Hare Krishna Hare Krishna Krishna
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare.
Hare
Hare Krishna Hare Krishna Krishna
Krishna Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare.
Hare Krishna
Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram,
Krishna Hare Hare Ram Hare Hare.
Ram Hare
Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram
Krishna Krishna Krishna
Ram Ram
Ram
Hare Hare.
Ram संकीर्तन की जय, श्री प्रभुपाद की जय।
जय।
Hare Ram Hare Ram.
जब कभी भी अगर मेरा भी जैस ऐसा ऐसा ही कंटिन्यू करना चाहिए। अगर मैं मंत्र जप करना भी, भी छोड़ दिया, यानी मेरा हो गया, मैं कंप्लीट कर दिया, रुक गया, लेकिन आपका मंत्र अगर अधूरा है तो पूरा पूरी तरह से, हाँ, पूरा सेंटेंस कंप्लीट करना चाहिए। हाँ, Ram Ram Hare Hare, पूरा अधूरा मंत्र भी अगर हम पढ़ रहे हैं तो ऐसा बोला गया शास्त्रों में कि वो अपराध है, वो गलत है। वैसा हमको अपराध नहीं करना चाहिए, ध्यानपूर्वक जप भी करना चाहिए, अधूरा मंत्र भी जप नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। तो अब हम लोग थोड़ा आगे बढ़ेंगे। आज के अध्याय में भगवान हमको क्या Knowledge दे रहे हैं, आज के अध्याय का नाम क्या है? तो आज के अध्याय का नाम कर्म संन्यास योग। प्रभु जी अभी तक तो आप कर्म योग बना बता दिए, फिर आप कल, कल अच्छा सा हमको ज्ञान भी प्राप्त हो गया, अब ये क्या योग है, ये अलग योग दिख रहा है, कर्म संन्यास। संन्यास भी ले बोल रहे हैं आप, फिर कर्म भी करो बोल रहे हैं। ये दो, यानी ये अध्याय में दो, दो नाम आ रहे हैं, क्या? कर्म और संन्यास। या कर्म करेंगे या संन्यास करेंगे, ये तो डाउट था किसका, अर्जुन का। एक्चुअली देखा गया तो जो कल जो हम सीखे अध्याय, फिर तीसरे अध्याय में हम लोग कर्म के बारे में सीखे थे। हम्म, कैसा कर्म करना है, अच्छे कर्म बुरे कर्म, भगवान के लिए क्या है, कर्म योग क्या है, भगवान को कैसा जोड़ना था वो भी सीखे। फिर बुद्धि के माध्यम से हम धीरे धीरे से भगवान क्या बोले कल, अच्छा मैं आज नहीं पूछा भगवान क्या बोले हैं, हम लोग कल क्या डिस्कस करे थे, कल का, कल, कल के अध्याय में हम लोग क्या डिस्कस करें? यस, रिवीजन जब तक नहीं होएगा नहीं होता। बोलिए प्रभु, कैलाश प्रभु आप तो रेडी रहते हैं, हरी बोल।
हरे हरे Krishna प्रभु जी।
हरे Krishna प्रभु, कल के अध्याय में हम लोग क्या सीखे?
आ, कल एक तो हमने कर्म के बारे में देखा था, कर्म, विकर्म और अकर्म।
अच्छा।
और एक चीज और अच्छा देखा था कि प्रभु जी हमारे जीवन का लक्ष्य है गोकुल धाम जाना, और उसको जाने का रास्ता ये है कि हम भक्ति करते हुए अपने कर्म को करें।
अच्छा, हरी बोल, हम्म, हरी बोल। अरे हाँ, हम्म, कर्म तो भी करना है लेकिन भगवान को हाँ, भूलना नहीं है।
हरे Krishna. भक्ति, भक्ति के साथ।
और कोई बता सकते हैं कल कुछ हम लोग एक गृह मेदी गृहस्थ, what is the वो गृहस्थ कौन होता है, ऐसा हम लोग डिस्कस करे थे। यस नीलिमा माता जी, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं? मनीष प्रभु, मनीष प्रभु तो हमारे हैं। विनोद अरोरा प्रभु, हरि बोल प्रभु, क्या अच्छा सा मैसेज भेजे प्रभु, मैं अच्छा सा याद रख लिया प्रभु आपका वो मैसेज। यस प्रभु, बहुत, अ, काम में आता हूँ मेरे को, मेरे लिए वो दोहा। तो देवेशी प्रभु, हरे Krishna प्रभु।
हरे Krishna प्रभु जी।
माता जी, माता जी, हाँ माता जी। तो कल कुछ हम लोग गृहस्थ यानी गृह मेदी कुछ ऐसा बोले थे ना माता जी?
जी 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 कल हमने अ, सीखा प्रभु जी की रहना है, लेकिन उसमें उनके मोह में नहीं रहना है।
हाँ
जो लोग उस गृह अपने परिवार को ही सेंटर में रख लेते हैं या अपने अ, प्यारे जनों को ही सेंटर में रखते हैं, वो गृह मेदी हो जाते हैं।
हाँ,
तो वो नहीं होना है, उनको अपने कर्तव्य निभाने पूरी करनी है, लेकिन उसमें फंसना नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा,
अप, अपना ध्यान और अपना सेंटर में सिर्फ और सिर्फ हमारे कान्हा जी को ही रखना है।
क्या बात है, हरी बोल हरी बोल हरी बोल, वेरी एक्सीलेंट टेक अवे। तो कभी कभी ऐसा हम लोग बार बार हम लोग क्लास हो गए बाद में एक दस मिनट नहीं तो शाम के टाइम पे जब भी समय मिला, प्रभु जी सुबह में क्या बताए, वो that is what very important है, ठीक है ना। अरे और क्या है प्रभु जी, अच्छा चैट में भी बहुत सारे मैसेज आ रहे आ रहे हैं, मैंने देखा प्रभु जी, अभी देख रहा हूँ। आ, अंकुर प्रभु भरद्वाज, हमने क-, हमने सीखा कि Krishna क्यों आते हैं, यस कब आते हैं, यस किस रूप में आते हैं, भगवान क्यों आते हैं, कल बोले ना वो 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 वेरी एक्सीलेंट, वो भी ठीक ठीक है। फिर गुरु के बारे में भी थोड़ा सा हम लोग जाने कि गुरु कैसा होना चाहिए, तत्वदर्शी होना चाहिए। ऐसा गुरु यानी सत्य को जानना, तत्व क्या है Krishna, Krishna सत्य, सत्य क्या है Krishna, Krishna से बढ़ के और कोई सत्य नहीं है, ये जानने वाला ही तत्वदर्शी है। तो गुरु ऐसा होना चाहिए। तो गुरु के पास में हम क्या करना है, तद्विद्धि परिप्रा-, परिप्रासेना परिप्रश्नेन सेवया, मैं जाके गुरु के पास में प्रश्न पूछूँगा, सत्य जानने की कोशिश करूँगा और उनकी सेवा करूँगा, ये मेरी भावना रहनी चाहिए। This is what the take away. और जन्म Karma च मे दिव्यम, मेरे को अगर जो कोई भी जान लिया, Krishna भगवान बोल रहे मेरे जन्म और कर्मों को जो जान लिया, फिर से, फिर से ये धरातल पे फिर से नहीं आता। ये अच्छी सी हमको ज्ञान दिए भगवान। अब हम लोग देखेंगे, अ, अच्छा, आंसर क्या ही है? हम्म, पराधिक। यस, हरि बोल, हरि बोल प्रभु जी। और, और कोई किसी ने ज्ञान क्या है? यस, ज्ञान क्या है या ज्ञान क्या है ये भी सीखे हम लोग प्रभु जी, Krishna माता जी बता रहे हैं। और, और क्या बोल रहे हैं? और इंद्रियों पर कब काबू रहना सीखा, कर्म करते करते किस से मोह नहीं रखना, अमित श्रीवास्तव प्रभु बता रहे हैं, अंकुर भारद्वाज प्रभु। यस, Krishna और हमारे रूप में क्या आ, अंतर है ये भी जाना। हमारा रूप तो हमेशा बदल जाता है, हम लोग यस फाइनली बदलते रहते हैं, शाश्वत नहीं है, टेम्पररी है। Krishna भगवान का हमेशा वही रूप रहता है, ऐसा बताया गया। महाभारत का युद्ध एक्चुअली देखा गया तो समझो आ, हमारा एज 70 80 90 इयर्स हो गया, तो वैसा Krishna भगवान जब ऑलरेडी Krishna भगवान के व्हाट कई जब Krishna भगवान जब वहाँ पे युद्ध में थे ऐसा दिख रहे थे यंग यूथ, वो हमारे में और Krishna भगवान में बहुत फर्क है। हम्म, हम Krishna भगवान के वैसा करने का कोशिश भी नहीं करना चाहिए, सिर्फ उनकी वाणी, वाणी हमको क्या बताया गया वही करना चाहिए। अब हम लोग देखेंगे तो हम लोग आज के अध्याय में हम लोग क्या सीखेंगे, अनुभव के साथ में। क्या अनुभव, जो कल जो भगवान बताए, देखो भाई जो भी कर रहे हो मेरे, मेरे को मेरा चिंतन करते हुए करो, कर्म भी करो, लेकिन मेरे को भूलो मत। वो कॉन्सेप्ट पे ला रहे हैं भगवान, कितना अच्छा बता रहे हैं। देखो आज का अध्याय। और कल हम लोग एक बोट का एग्जाम्पल भी लिए। ज्ञान तो मेरे पास में बहुत सारा है, लेकिन रियल ज्ञान नहीं है, तो रियल ज्ञान के बारे में भी हम लोग अच्छा सा एक बोट का एग्जाम्पल लिए। तो पहला, पहला श्लोक आज का अर्जुन के डाउट के साथ में। अर्जुन उवाच संन्यासं कर्मणं Krishna पुनर्योगं च संशसि यत्रेयायेतयोरेकम। क्या बोल रहे हैं अर्जुन? अर्जुन ने कहा, हे Krishna, पहले आप मुझसे कर्म त्यागने को कहते हैं, के लिए कहते हैं, फिर भक्तिपूर्वक कर्म करने के आदेश देते हैं। क्या आप कृपा करके निश्चित रूप से मुझे बताइए, इन दोनों में से अधिक लाभप्रद कौन है? हे Krishna भगवान, मैं तो थोड़ा कंफ्यूज हो गया हूँ, पहले आप बताएँ मेरे को, क्या बताएँ कि आपके आदेश अनुसार पहले आप तो मेरे को डिटेल बता दिए, कर्म के बारे में नॉलेज बताए, फिर भक्ति के बारे में भी बताए। जब मेरे को भक्ति ही करना है तो ये कर्म, ये युद्ध क्यों करूं, ये सबको मारूं क्यों? मेरे को मालूम हो गया मैं भक्ति करना है तो मैं क्या करूंगा, जंगल हिमालय पर्वत पर जाऊंगा, जंगल में जाऊंगा, सबको छोड़ दूंगा। वो अल्टीमेटली अर्जुन की बुद्धि क्या है, युद्ध नहीं करना। अच्छा सा अर्जुन को समझा रहे, दूसरा अध्याय हो गया, तीसरा अध्याय, चौथा अध्याय हो गया, फिर भी अर्जुन के मन में से ये जा रहा नहीं क्या कि भगवान आप बोल दिए मेरे को कि भक्ति करो, अब मैं सब परिवार को, मेरी पत्नी सबको भी छोड़ देता हूँ, मैं सीधा कहाँ चले जाऊंगा, भक्त बट जंगल में चले जाता हूँ। प्लीज भगवान, मेरे को कंफ्यूजन है, क्या भक्ति करूं या कर्म करूं?
हाँ, अर्जुन का कितना अच्छा डाउट है देखो। तो अर्जुन का एक्चुअली उलझन क्या है, अर्जुन का उलझन क्या है, हे भगवान, हाँ क्या पेड़ बोना बंद कर दूँ, ये जो मैं पेड़ लगाना बंद कर, बंद, बंद कर देना चाहिए, या बीज लगाना बंद करना चाहिए, या उसका फलों का उम्मीद करना बंद करना चाहिए। तो एक्चुअली देखा गया तो फलों की उ-, उ-, उपेक्षा तीन प्रकार के लोग कैसा कैसा परिस्थिति में करते हैं। अगर हम सतोगुण में हैं, रजोगुण में हैं, अगर आपके घर में, आपके घर में आप एक घर के सामने कंपाउंड वॉल है, थोड़ी सी जगह है घर के सामने, हाँ, तो आप क्या करें, एक झाड़ लगाए फूलों का, तो आप क्या कर रहे हैं, उसको डेली पानी डाल रहे हैं, झाड़ थोड़ा बड़ा हुआ, झाड़ को फल और फूल आने लगे, तो आप क्या कर रहे हैं, ये झाड़ को मैंने पानी डाला, ये फूल मेरे है। अगर कोई, आ, आ, पड़ोसी आजू बाजू वाले आपके झाड़ को तोड़ रहे हैं, फूल तोड़ रहे हैं, फल तोड़ रहे हैं, तो आप उनसे लड़ रहे हैं, क्योंकि ये झाड़ मैंने लगाया, ये झाड़ पे मेरा अधिकार है। तो ये भावना किसकी है? रजोगुणी व्यक्ति की। झाड़ को जब मैं लगाया ना, मैं देखभाल करा, मैं पानी डाला, मैं सब, मैं, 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 तो ये झाड़ मेरा हो गया। तो ये झाड़ मेरा जब हो गया तो इसको भोग भी मैं ही, मैं ही करूँगा। एक रजोगुणी व्यक्ति का विचार रहता है। और न, त-, सतोगुणी व्यक्ति क्या करता है, ठीक है झाड़ तो मैं लगाया, पानी भी मैं डाला, ओके अलग बात है, चाहे कोई भी लेन दो फल और फूल, मेरे को क्या, चलो किसी के ना किसी के काम में तो आ रहा है। हाँ, तो ये सतोगुणी व्यक्ति, मोड ऑफ गुडनेस जिसे हम बोलते हैं, वो ऐसा विचार करता है। और जो तमोगुणी व्यक्ति है, अरे भाई फल किसका भी रहने दो, झाड़ किसका भी रहने दो, घर किसका भी रहने दो, मेरे को क्या चाहिए, मैं दूसरों के खेत में जाऊँगा, फल तोड़ूँगा, दूसरों के घर के सामने जाऊँगा, वो फूल मैं लेके ले लूँगा। हाँ, उसको चिंता ही नहीं है, अरे भैया परमिशन तो लो, नहीं मेरे को मतलब ही नहीं है, फूल झाड़ के है किसके भी रहने दो, मैं ले लूँगा और मैं उसको भोगूँगा। हाँ, ये प्रवृत्ति किसकी है? तमोगुणी व्यक्ति, जिसको हम लोग बोलते हैं एक तरीके से पागलपन में जीते हैं वो लोग, हाँ, मोड ऑफ मैडनेस उसको बोलते हैं, ठीक है ना, इग्नोरेंस भी बोलते हैं। तो वो लोग, वो लोग क्या करते हैं, ऐसा करते हैं। लेकिन एक भक्त, एक भक्त क्या करता है, कितना डिफरेंस है देखो। हाँ, भक्त कर्म भी कर रहा है, लेकिन भक्त क्या, हाँ, हमेशा सोचता है, ठीक है मैंने तो पेड़ लगाया, हाँ, लेकिन धरती Krishna की है, भगवान की है, पानी भगवान का है, हाँ, भगवान चाहे तो ही वो बीज में उसको प्राण अंकुरित करे जिससे वो बढ़ रहा है। मेरा क्या ग्रेटनेस है, ये सब तो, हाँ, भगवान का ही दिया हुआ है, तो मैं कौन हूँ, तो मैं क्या करूँगा, हाँ, हाँ, मैं क्या करूँगा, जो भी फल इसके आएँगे, जो भी फूल इसके आएँगे, मैं डेफिनेटली क्या करूँगा, Krishna को अर्पण करूँगा। That is what important take away. मैं नहीं लेऊँगा डायरेक्टली, ये Krishna का है, ये, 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 ये पेड़ पे पहला अधिकार किसका, Krishna का है। Krishna को दूँगा देन मैं लेऊंगा। ये है एक भक्त का कॉन्सेप्ट। हर चीज पे यह वो अपना प्रभुत्व नहीं जमाता है, ठीक है ना। वो बार बार हर एंगल में वो क्या करता है, Krishna को पकड़ के रखता है, Krishna को छोड़ता नहीं। जैसा बंदर का बच्चा, मैं हमेशा एग्जाम्पल देता हूं, बंदर का बच्चा अपनी माँ को पकड़ के रखता है, हम भी वैसा ही बनना चाहिए। यस, Krishna को चाहे दुख की परिस्थिति आओ, चाहे सुख की परिस्थिति आओ, चाहे खुशी, चाहे गम, चाहे कोई भी परिस्थिति में Krishna को भूलना नहीं है। हाँ, अच्छा सा स्वाद खाने के लिए हमारे लिए नहीं, पहले भगवान के लिए चिंता करना चाहिए। भगवान को अर्पण करूंगा, ठीक है, भगवान का झूठन मैं ही खाऊंगा, प्रसाद अमृत बन गया है, ठीक है। वैसा ही धीरे धीरे से हमारी भक्ति में प्रगति होती है। अब और आगे बढ़ेंगे तो अब ये डाउट आया अर्जुन को कि सन्यासी बन जाऊं क्या? तो ये सन्यासी क्या है, फिर ये कर्म योग क्या है? कितना अच्छा भगवान समझा रहे हैं। देखो अर्जुन, सन्यासी मत बनो। सन्यासी वो होता है जो हिमालय पर्वत पर जाके, यस मैं सब छोड़ दिया हूं, अब मैं सिर्फ हम्म, भगवान के बारे में चिंतन कर रहा हूं, जो परमात्मा, यस मेरे भगवान के बारे में मैं चिंता कर रहा हूं, मैं फाइनली क्या चले जाऊंगा, ब्रह्म में लीन हो जाऊंगा। हाँ, ये वो, वो लोग सोचते हैं, पूरी तरह से कर्म को त्याग देते हैं। त्याग के कहाँ चले जाते हैं, नहीं नहीं नहीं, मेरे को पैसे से आसक्ति नहीं है, हाँ ना तो मेरे को प्रॉपर्टी नहीं चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, हाँ सिर्फ मैं क्या करूंगा, भगवान पे ध्यान करूंगा, हाँ मैं Yogi बन गया हूं, ठीक है ना। वो चले जाते हैं। लेकिन भगवान हमको क्या बोल रहे हैं, तुम ऐसा काम मत करो, मत करो। Bhagwat Gita में बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं देखो कितना अच्छा बोल रहे हैं। हाँ, ज्ञाने, ज्ञाय, ज्ञाय, ज्ञेयः स नित्य सन्यासी यो न द्वेष्टि न कांक्षति निर्द्वंद्वो हि महाभावो सुखम बंधात् प्रमुच्यते। क्या बोल रहे हैं, जो पुरुष ना तो कर्म फलों से घृणा करता है, ना कर्म फल की इच्छा करता है, वह नित्य सन्यासी कहा जाता है। हे महाबाहो अर्जुन, ऐसा मनुष्य समस्त द्वंद्वों से रहित होकर भव बंधन को पार कर पुण्य, अ, पूर्णतया मुक्त हो जाता है। कितना अच्छा भगवान बोल रहे हैं। ठीक है, आप स्वार्थी मत बनो, सिर्फ आपके बारे में ही चिंता मत करो। हाँ, यानी मैं ऐसा करूंगा तो मेरे को ये मिलेगा, नहीं मैं ऐसा करूंगा तो मेरा पतन हो जाएगा। नहीं, एक भक्त हमेशा क्या करता है, भगवान का चिंतन। चलो वो रास्ते पे जा रहा है, अगर एक सन्यासी रास्ते पे जा रहा है, उसको सौ की नोट दिख गई तो वो बोलेगा नहीं मैं ये सौ की नोट नहीं उठाऊंगा, अगर मैं ये सौ की नोट उठाऊंगा फिर मेरे को पैसों में आसक्ति लग जाएगी, मेरी भक्ति चले जाएगी। वो फेंक देगा, सौ की नोट को छोड़ के चला जाएगा, लेकिन सौ की नोट को नहीं उठाएगा। वही एक भक्त क्या करेगा, ठीक है ये Krishna, Krishna व्हाट Krishna की मर्जी है, मेरे हाथ में सौ रुपये, मेरे को सौ रुपये मिले हैं तो मैं इसको Krishna को दूंगा, Krishna के लिए मैं अच्छा सा कुछ करूंगा, Krishna के सेवा में रखूंगा, Krishna के यानी बार बार वो तड़पता है। क्या बोल रहा है? एक भक्त हमेशा तड़पता है कि मैं क्या करे तो मेरे ठाकुर को मना लूं, मैं क्या करे तो मेरे ठाकुर को, आ, जो मेरे को छोड़ दिए हैं या मैं अकेला हो गया हूँ, हे ठाकुर मैं तुमको क्या करे तो मनाऊं, सो that फिर से मेरे को भगवत धाम का वो चाबी दे दो, वीजा दे दो मेरे को। वो तड़पता है। हाँ, ये नहीं है भगवान ये नहीं बोल रहे कि कर्म छोड़ो, नहीं, कर्म करते हुए कर्म योग यानी म-, कर्म योग यानी मेरे से बंध जाओ, ऐसा नहीं है कर्म कर रहे लेकिन मेरे को भूल गए तो ना। तो <clears throat> अब एक भक्त है, अब देखो यहाँ पे एक भक्त है, एक चित्र में क्या है, वो भगवत गीता बांट रहा है, वो, वो कर्म फलों से घृणा भी नहीं है और ये उनका पर्सनल बेनिफिट है क्या, कुछ नहीं है। अरे उसको मालूम है मैं भगवान के लिए कर्म कर रहा हूँ। तो ये बोल रहे हैं समस्त द्वंद्वों से रहित होकर, द्वंद्व यानी सुख दुख, लाभ हानि, सर्दी गर्मी, आ, मेरा तेरा, ये सब द्वंद्वों में आ रहे हैं। तो ऐसा जो व्यक्ति है जो हमेशा हम्म, ऐसा जो चिंता करता है वह पूर्णतया आ, आ, मुक्त है। यानी भगवान बोल रहे हैं कर्म फल का त्याग करो, कर्म का नहीं। लोग क्या करते हैं, सुसाइड, मेरे को टेंशन बहुत हो जा रहा है, मैं कर्म नहीं करूंगा। आ, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, ये जिम्मेदारियां, परिवार, आ, पत्नी, माँ बाप, ये सब क्या है टेंशन, मैं घर छोड़ दे के चले जाता हूँ। तो भगवान बोल रहे हैं ये गलत बात है, ये गलत बात है। आपका निर्धारित कर्म क्या है वो करो, कर्म का त्याग मत करो। हाँ, कर्म का त्याग नहीं करना चाहिए, ऐसा, हाँ, भगवान बोल रहे हैं, ठीक है ना। कर्मों का फल, मैं अगर ये करूंगा तो मैं बॉस बनूंगा, मैं ये करूंगा तो मेरे को ये मिलेगा, ये फल को त्यागो बस। You R A क्या है, आप सिर्फ एक बैंक के कैशियर है, वो माइंड में बिठा लो, हम परिवार के एक बैंक है, ये परिवार मेरा बैंक है, मैं इसका कैशियर हूं, लेकिन ये मेरा घर, मेरा कार, मेरा मेरा ये उसके विषयों के प्रति हमारी आसक्ति नहीं रहना चाहिए। इसको बोलते हैं हम्म, भावना। अब देखेंगे, अ, वैराग्य। वैराग्य क्या है, तो हम लोग जनरली क्या करते हैं, ठीक है, एक श्लोका देख लेंगे। प्रपंच प्रपंचिकतया बुद्ध्या हरि संबंधी वस-, वस्तुनः मुमुक्षुभिः परित्यागो वैराग्यम फल्गु, अ, फल्गु कथ्यते। क्या बोल रहे हैं हमको हमारे आचार्य, बढ़िया सा भगवत गीता में एक से एक कोटेशन है, एक से एक बार अलग अलग जगहों से भगवत गीता में ब्यूटीफुल श्लोका रखा गया है। बस हमारे आचार्य क्या कर रहे हैं, इतना डेप्थ में Knowledge दे रहे हैं भगवत गीता यथारूप। इसलिए हमें, हम लोग सबसे रिक्वेस्ट करते हैं कि सबके घर में रहना चाहिए ये। तो ये इसका प्र-, ये क्या है, वैराग्य क्या है, हम्म, हम्म, फल-, फल्गु वैराग्य किसे कहते हैं। अब जब लोग भगवान से संबंधित चीज़ों से मुक्ति को प्राप्त करने के लिए उत्सुक होते हैं, हम्म, त-, तथा उन्हें भौतिक होने के लिए सोचना होता है, उनके त्याग को अधूरा कहा जाता है। भक्ति रसामृत सिंधु में बताया गया है कि मैं सब चीज़ को त्याग दूंगा, हाँ, तो ये क्या है, ये वैराग्य ठीक नहीं है। हम भगवान बोल रहे हैं ठीक है, अगर हमारे भी आचार्य, हमारे भी आचार्य नहीं नहीं मैं भी सबको त्याग दूँगा, सीधा जाके, अ, जंगल में बैठ जाऊँगा, तो इतने लोगों का उद्धार होता था क्या? या इतने लोगों में परिवर्तन आता था क्या? नहीं। हाँ, हाँ, जब श्रील प्रभुपाद को भी कोई अगर डोनेशन में पैसे देते थे, लाखों का पैसा या हजारों का पैसा, तो वो अपने हाथों से कैश गिनते थे और गिन के क्या बोलते थे अपने शिष्यों को, ये तो Krishna की प्रॉपर्टी है, Krishna का धरोहर है, मैं तो एक कस्टोडियन हूँ। तो वो कभी भी वो धन के प्रति, प्रति आसक्ति नहीं बताए, बढ़िया सा अपने हाथों से नोट गिनते थे वो, आ, लेकिन अपना, आ, चेतना नहीं बदले। तो हमको कर्म के माध्यम से, बुद्धि के माध्यम से हमारे चेतना में थोड़ा-थोड़ा परिवर्तन आना, हमको ये विषयों के प्रति जो विष के समान है आसक्ति नहीं रहना चाहिए, ठीक है ना। ये हमको एग्जाम्पल है। अब और आगे बढ़ेंगे। भगवान बोल रहे हैं, हम्म, क्या बोल रहे हैं, हे क-, क-, अर्जुन, वृक्ष बोना तुम्हारा कर्तव्य है। यस, कर्तव्य करो, लेकिन वो किसके लिए करो? मेरे लिए। हाँ, मेरे लिए, और मैं तुम्हारे लिए फल की देखभाल करूँगा। तुम टेंशन मत लो, तुम्हारे को क्या होना, कितना होना, कब देना, तुमको देना या तुम्हारे बच्चों को देना, बच्चों के बच्चों को मैं देख लूँगा वो सब। हाँ, सिर्फ तुम मेरा, मेरा देखो, ठीक है ना, मेरे बारे में चिंतन करो। आगे भी वो ही बोलेंगे। हाँ, Bhagwat Gita में दो बार भगवान बोले हैं, पूरे Bhagwat Gita में 700 श्लोकों में दो श्लोक दो बार रिपीट हुए हैं। मन मना भव मद भक्तो मद याजी माम नमस्कुरु, कहाँ पे? नब्बे अध्याय के चौंतीस क्रमांक, चौंतीसवें क्रमांक के श्लोक, श्लोका में भी बोला गया, अठारहवें अध्याय के पैंसठवें श्लोका में भी दो बार भगवान बोले मन मना भव मद भक्तो मद याजी माम नमस्कुरु। आ, Bhagwat Gita आपके पास में खोल के देख लो, क्यों बोल रहे हैं भगवान, दो बार स्ट्रेस कर रहे हैं, क्या बोल के? मेरी भक्ति करो, मेरा, मेरा चिंतन करो हे अर्जुन। हाँ, फल अगर झाड़ लगाए, हम्म, तो टेंशन नहीं है, कर्म करना टेंशन नहीं है, वो कर्म मेरे लिए करो, युद्ध मेरे लिए लड़ो, मेरे को आनंद देने के लिए तुम युद्ध लड़ो, तुमको स्वर्ग प्राप्त होता, तुम मृत्यु को प्राप्त होता, वो सब चिंता मत करो। तुम्हारा काम क्या है? हाँ, जॉब करना है, बस उतना ही करो। कितना अच्छा भगवान हमको Knowledge दे रहे हैं। अब देखो और क्या बोल रहे हैं, अब सन्यासियों के बारे में। संन्यासस्तु महाभावो दुःखमाप्तुं योगतः अयोगतः योगयुक्ता मुनिर्ब्रह्मा। क्या बोल रहे हैं? भक्ति में लगे बिना केवल समस्त कर्मों का परित्याग करने से कोई सुखी नहीं बन पाता है। आ, वो मन में तो भक्ति नहीं है, मैं सबको छोड़ दिया हूँ, कपड़े भी बदल दिया हूँ, तो वो Yogi नहीं है, वो एक तरह सा ढोंगी है, ठीक है ना। वह सिर्फ चले गया है और ना तो भक्ति कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है। वो बोल रहा है मैं सबको त्याग दिया हूँ, हाँ, मेरे को कोई विषयों में मेरे को मालूम हो गया है हम्म, कि ये शरीर नहीं है। क्या सांख्य योग, सांख्य योग क्या है? शरीर नहीं है, शरीर व्हाट चौबीस तत्वों से बना हुआ है। हाँ, वो हम लोग अच्छा सा देख लिए वो तत्व, मैं अब शरीर नहीं हूँ, आत्मा हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ, सबको छोड़ दे के चले जा रहा हूँ। This is not the concept. ये कॉन्सेप्ट भगवान बताए नहीं। भगवान क्या बोल रहे हैं, परंतु हाँ योग युक्तो मुनिर्ब्रह्मा, परंतु भक्ति में लगे हुए हुआ हाँ, विचार विचारवान व्यक्ति शीघ्र ही परमेश्वर को प्राप्त होता है। यानी संन्यासी मत बन जाओ, भक्ति में रहो, चाहे कोई भी आश्रम में रहो, गृहस्थ नहीं, वो नहीं, मैं अभी तो मेरा शादी वही नहीं हुआ, मैं अच्छे से ब्रह्मचारी आश्रम में हूँ, ओके भक्ति में रहो। मैं गृहस्थ में हूँ, भक्ति में रहो, ओके वर्णाश्रम में, यस भक्ति में रहो। फाइनली संन्यास, यस कौन सा भी यानी कौन से आश्रम में हो या कौन से, मैं वैश्य हूँ, शूद्र हूँ, चाहे कुछ भी हो, आप ब्राह्मण हो, लेकिन लेकिन भक्ति में रहो। भगवान बोल रहे हैं ये सबको त्यागो मत, हाँ ठीक है ना। तो अब भगवान के लिए कर्म करो। इसीलिए देखो कई फॉरेनर्स, कई फॉरेनर्स आज भी कितना अच्छा हमको दिखता है, कभी फेसबुक पे हम देखते हैं, हाँ बढ़िया से भगवान के लिए डेली कीर्तन करते हुए रास्ते पे जाते हैं, शर्माते नहीं वो। हम लोग भारत में रह के भगवान का तिलक लगाने शर्माते और भगवान के बारे में बोलने शर्माते। भगवान का हर चीज अगर बोलेंगे, अरे भाई भाई Hare Krishna Mantra बोलने के लिए भी हम थोड़ा हेजिटेट होते हैं, अरे लोग क्या समझेंगे, आजू बाजू वाले क्या समझेंगे। That is what, ये गलत, ये गलत विचारधारा है। भगवान हमारे जीवन का लक्ष्य है। जैसा पत्नी क्या समझती है, मैं मेरा जीवन का लक्ष्य पति को मैं प्रसन्न करूंगी। पति क्या समझता है, मेरे जीवन का लक्ष्य मेरे पत्नी को, मेरे परिवार वालों को खुश है। नहीं, हाँ that is what, जैसा हम लोग हमारे परिवार को अपना समझ रहे हैं, Krishna को भी हम अपना समझना चाहिए। क्योंकि Krishna जैसा गोपियां हमेशा क्या करते थे, मैं आज मैं अच्छा सा ड्रेस पहन रही हूँ, किसके लिए? Krishna को पसंद, Krishna को खुश करने के लिए वो अपने आप को व्हाट अलग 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 तरह, तरह से अ, अलंकृत बोलते ना वैसा। तो हमको तड़पना चाहिए कि Krishna को क्या करे तो हमको खुशी मिलती है, वो है भक्त। अब और देखेंगे, योग युक्ता विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रिया सर्वभूतात्मा भूतात्मा कुर्वानपि न लिप्यते। क्या बोल रहे हैं? जो भक्ति भाव में भगवान बोल रहे हैं, ये अकर्म क्या है, Krishna भावनामृत कर्म क्या है। अभी देखो कितना अच्छा राज खोल दे रहे भगवान। जो भक्ति भाव में कर्म करता है और जो विशुद्ध आत्मा है और अपने मन तथा इंद्रियों को वश में रखता है, मन भटक रहा है, पकड़ के लाएंगे हम। इंद्रियां भटक रही है, कुछ चीज हाँ, अच्छी बुरी चीज करेंगे या देखेंगे तो इंद्रियों को भी पकड़ के ला रहे हैं हम। ऐसा करने से वह सबों को प्रिय होता है और सभी लोग उसे प्रिय होते हैं। भगवान बोल रहे हैं ऐसा व्यक्ति कर्म करता हुआ कभी भी नहीं बनता है। हम हाँ, हमको अगर मकड़ी के जाले में बंद बंधना नहीं है तो हमको क्या करना है, भक्ति भाव में कर्म करना है। ठीक है, जॉब कर रहे हैं, हे ये तो व्हाट, वो जॉब में भी हम भगवान को याद कर सकते हैं। कैसा, हे भगवान आज तुम्हारी दया से मेरे को ये नौकरी मिली, हाँ तुम्हारी दया से मेरे को अच्छा सा व्हाट माँ बाप मिले, तुम्हारी दया से मेरे को अच्छे से संतान मिले। अरे हम हमेशा जिसको नहीं है उसको देख के हम गर्व व्हाट खुश रहना चाहिए। अरे भैया उसका तो वो भी नहीं है, हे भगवान तुम्हारी दया से मेरे को इतना तो दिए आप। हाँ, अरे भाई साइकिल से मेरी लाइफ कहाँ तक आई, मेरी झोपड़ी की लाइफ थी, साइकिल की लाइफ थी, आज मैं एक बढ़िया सा कार पे आया हूँ या गाड़ी पे आया हूँ। कभी कभी गरीब को देख के हमको ये समझना चाहिए, हे भगवान ये सब तुम्हारा ही दिया। पल पल में या तो नौकरी में रहो या घर में रहो, आनंद में रहना। क्यों? भगवान हमको हाथ पैर सब चीज दिए हैं, क्यों? भगवान की भक्ति करने के लिए। ठीक है ना। भगवान हम्म, बोल रहे हैं कर्म करो भक्ति भाव से और मन और इंद्रियों को कंट्रोल में रखो। फाइनली आप क्या कर सकते हैं, कोई बंधन आपको जकड़ के नहीं रखेगा, आप मेरे पास में आ सकते आ सकते हैं। तो जनरली क्या करते हैं, अब हम थोड़ा सा देखेंगे रिवीजन के वैसा। कर्म, कर्म योग में कर्म, अच्छे कर्म बुरे कर्म, अच्छे कर्म कर्म। तो ये कर्मी लोग कर्मकांड जो बोलते हैं, कर्मी लोग क्या करते हैं, मैं ये करूंगा मेरे को ये मिलेगा। तो ज्यादातर ये लोग कर्मी लोग क्या करते हैं, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्राप्ति करने के लिए करते हैं। हाँ, और ये ज्ञानी लोग, अरे मैं तो ज्ञानी है, मेरे को मालूम हो गया मेरा शरीर हाँ, वो चौबीस तत्वों से बन गया है, मैं सबको छोड़ दूंगा, यस मैं भी भगवान बन जाऊंगा, कि मैं भी ब्रह्म में लीन हो जाऊंगा, हाँ, मैं अब ब्रह्म का ध्यान करूंगा, ब्रह्म में लीन हो जाऊंगा। ये ज्ञानी है। लेकिन हमको Yogi, Yogi क्या करते हैं, अष्ट, मेरे को कुछ ना कुछ पावर चाहिए, मैं भगवान की पूजा करूंगा, मेरे को सिद्धि चाहिए। कल देखेंगे हम लोग कक्षा के अंत में, आज मुक्ति के बारे में देखेंगे, कल अष्ट सिद्धियां क्या होती है, ये योगियों को जो सिद्धि मिलती है ना, वो सिद्धियों के बारे में कल देखेंगे हम लोग क्लास के बाद में। अच्छे से पीपीटी बनाया। तो वहां पे Yogi, Yogi किसके लिए तड़पते हैं? हाँ यस, कभी हिमालय पर्वत पर चले गए, उनको कुछ पावर मिल गया, हाँ वो पावर से आप वो क्या समझते हैं, मेरे को ये पावर अब मिलना भगवान, ये पावर से मैं पूरी दुनिया को राज करूंगा, सबको वश में ला लूंगा। ये सब पावर के पीछे भागते हैं ये लोग Yogi. एंड फाइनली भगवान के लिए कौन सोचता, कौन चिंता करता? भक्त। भक्त हमेशा ये सोचता, हे भगवान मैं तो आपका दास हूं, हाँ मैं आपको क्या करूंगा, क्या करे तो मैं आपको प्रसन्नता मिलती, भगवान प्लीज मैं आपको अच्छा सा फूल चढ़ाऊंगा। आपने बोला ना आ, आ, पत्रम पुष्पम फलम तोयम, ठीक है भगवान आप खुश हो जाते फूल से, मैं लेके आके दूंगा। आप फल से, यस, जल से, ठीक है भगवान, तुलसी से, ओके।
भगवान जैसा एक मैया अच्छा सा प्रश्न पूछे थे, क्या प्रश्न पूछे? Krishna भगवान को तिलक क्यों लगाते? जब तिलक ही Krishna भगवान के चरण है तो Krishna भगवान को तिलक क्यों लगाया जाता? कितना अच्छा डाउट है। तीन चार दिन तक तो मेरे को पढ़ने पढ़ रहा हूं मैं हर हर किसी से, यानी कितना अच्छा उनकी भावना है, वेरी एक्सलेंट भावना है। तो देखो जब हम लोग भगवान हमको क्या बोल रहे हैं, एक भक्त का भग, माने भगवान हमको क्या बोल रहे हैं, Krishna भगवान जब छोटे से थे, कोई उनकी मैया कभी भी उनको जो कितना कैसा रखे तो ब्यूटीफुल रहते हैं Krishna भगवान। तो मेरे कान्हा को क्या नहीं करे तो नजर नहीं लगती, चलो ठीक है, Krishna भगवान को ब्यूटीफुल रखने के लिए क्या मोर का पंख लगा दिए, Krishna भगवान को ब्यूटीफुल काजल लगाए, Krishna भगवान को वैसा ही Krishna भगवान को क्या कर रहे हैं, हम्म, एक भावना, Krishna भगवान को क्या कर रहे हैं, अरे भगवान के चरण, यस भगवान के चरण हम समझ रहे हैं जो तिलक है ना, विष्णु तिलक जो हम लोग बोल रहे हैं, भगवान को क्यों लगा रहे हैं? तो एक तरह से उनकी माँ बार बार उनको तड़पती थी कि भाई मैं उनको ब्यूटीफुल अच्छा सा करूं। वो उनके आजू बाजू के लोग बोलते थे तेरे कान्हा भगवान है, नहीं भगवान ही आ, मेरे बेटे बन के आए हैं, तो मैं डेफिनेटली उनको क्या करे तो सुंदर दिखते हैं, मैं वो करूंगी। एक कॉन्सेप्ट ये है, और एक कॉन्सेप्ट क्या है, स्वयं भगवान, स्वयं भगवान भी क्या करते हैं, तुलसी, तुलसी को क्या बोलते हैं, तुम मेरे चरणों की, यानी तुलसी को इतना नजदीक रख लिए कि सबको बता रहे हैं वो। जब हम तिलक जब दिखता है तो हमको ये मालूम होता है कि भैया स्वयं भगवान एक भक्त को कितना ऊंचा पोजीशन दिए, हाँ अपने सिर पे लगा लिए एक भक्त को। देखो अर्जुन के लिए वो क्या बन गए, सारथी बन गए। अब तुलसी वृंदा, वृंदावन क्या है ये वृंदावन, तुलसी मैया है, तुलसी मैया को क्या जो भक्त है किस, किस, किस हद तक ऊपर तक लेके चले गए। एक भक्त का क्या पोजीशन है हमको बताने के लिए वो तिलक, ब्यूटीफुल तिलक, देखो मैं ऐसा बता रहा हूं आपको, तो इसलिए हमको गर्व महसूस करना चाहिए, मैं भी भक्त हूं, मैं भी Krishna का भक्त हूं। तो हमेशा तड़पना चाहिए, क्या करे तो Krishna ऐसा नहीं है हमारे लिए हम पूजा आरती यूं यूं कर दिए हो गया, नहीं, आरती कर रहे हैं तो भगवान की हम्म, भावना रहना चाहिए। ये अगरबत्ती लगा रहा हूं भगवान सूंघ रहे हैं, और मैं ये प्रसाद चढ़ा रहा हूं भगवान खा रहे हैं। हमारे इंद्रियों के वैसा हम मुंह से खाते हैं, आंख से देखते हैं, और हर एक इंद्रिय हर एक हर एक काम करता है, लेकिन वैसा नहीं है भगवान का। भगवान जस्ट देखे, देखने मात्र से ही भगवान का हर एक इंद्रिय हर एक काम करता। तो इवन भागवत में वे स्वयं हमको बताया, अच्छे से Knowledge है, तो हम जस्ट भगवान अगर हमारे प्रसाद को देखे तो वो खा लिए, भगवान का झूठन बन गया है। तो हमारा तड़प रहना चाहिए कि जब हम भगवान के लिए बना रहे हैं, ये तो मेरे कान्हा जी खाएंगे, मैं अच्छा सा बनाऊंगी, तो then वो स्वादिष्ट ऑटोमेटिक बनेगा, ठीक है ना। अब और, और, और देखेंगे, आगे बढ़ेंगे। ब्रह्मणि अधाय कर्माणि संघम त्यक्त्वा करोति या लिप्यते न स पापेन।
पद्मपत्रम। कितना अच्छा एग्जाम्पल दे रहे हैं। दूसरे अध्याय में कौन सा एग्जाम्पल दिए? कछुए के तरह तुम्हारे इंद्रियों को, तुम्हारे अंगों को अंदर ले लो, संकुचित कर लो, ऐसा बताए भगवान। अब क्या बोल रहे हैं? जो व्यक्ति कर्म फलों को परमेश्वर को समर्पित करके आसक्ति रहित होकर अपने कर्म करता है, वह पाप कर्म से उसी प्रकार अप्रभावित रहता है। हरि बोल। जैसा कमल का पत्ते पे कितना भी रहने दो, पानी पानी जज्ब नहीं करता, कमल का पत्ता थोड़ा सा हिल गया, पानी नीचे गिर के गिर जाएगा। तो वैसा हमको भी बोल रहे हैं, तुम ये दुनिया में रहते हुए भी मेरा नाम लो, मेरी सेवा करो, कोई चीजों के प्रति, प्रति आसक्ति मत लगाओ, आसक्ति ये विषयों के प्रति मत लगाओ। बद्धजीव तुम क्या करो, आसक्ति मेरे प्रति लगाओ। हाँ, मैं तुम्हारा उद्धार करने वाला हूं, आसक्ति मेरे प्रति लगाओ, देन मैं आपको कोई पाप नहीं छिएगा। पाप नहीं छिएगा तो इसका मतलब क्या है? ना तो आप नर्क जाएंगे, ना तो स्वर्ग जाएंगे, मेरे धाम में आएंगे, भगवान बोल रहे हैं। फिर भी फिर कितना क्लैरिटी, कितने अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स के साथ में हमको भगवत गीता बोला गया। एक छोटा सा लेक्चर आप लोग देखना, हमारे आचार्य, एक अच्छा सा इंटरव्यू हुआ था आचार्य का, तो एक लेक्चर है ये, आप सुनो।
Welcome.
Thank you.
Uh, you founded the Hare Krishna movement some seven years ago in 1967, did you not?
Yes.
Um, in a capsule, what is the movement?
Uh, the movement is to awaken God consciousness of the human being. The uh, human being is distinct, distinguished from the animals, that the animals cannot understand what is God.
Mm-hmm.
And if the human being also uh, does not understand what is God, then he is animal.
I see. And so your movement is to bring about an understanding of God among human beings.
Yes, yes.
And Hare Krishna means what?
Hare Krishna means addressing uh, the energy of God. Hare means the energy of God and Krishna means God.
Mm-hmm. Okay, um, you were here yesterday and to attend your annual festival that was held here in Golden Gate Park, and we were there too.
Yeah. Mm.
And in fact, here it is.
Mm.
Um, a few thousand people uh, came out to hear it. How many people are now uh, disciples um, of the Krishna consciousness movement?
Uh, dedicated life about 10,000
About 10,000 dedicated ones.
in the Western world.
Mm-hmm. Um, Your Grace, is there any significance in all, at all in the shaved head? Why are heads shaved?
We keep ourselves very clean, that's all.
Oh, it's just a cleanliness thing.
Yes.
Is there any significance in the color of the robes?
As, at least, at least uh, at the present moment, people think that uh, by keeping long hair, it becomes very beautiful.
I see.
Yes. So we are against that.
Mm-hmm. Just as simple as that. Is,
Hari बोल, हरि
is there any significance in the yellow robes?
ओह, कितना अच्छा आचार्य को इंटरव्यू मैं आपको ग्रुप में भेज देंगे। हमारे मनीष प्रभु, शुभम प्रभु, ये लोग आपकी सेवा में हैं, तो एडमिन्स है, तो वो लोग आपको ये इंटरव्यू भेज देंगे। तो क्या बताया गया कि भाई ये Hare Krishna क्या है, ये Krishna की चेतना क्या है? नो, ऐसा बता रहे थे हमारे आचार्य। क्या बता रहे हैं, अगर आप आ, आ, भगवान का नाम नहीं लिए, भगवान की भक्ति नहीं करे, तो फिर क्या फाइनली क्या है, आ, एक जानवर के समान है। वो भी जानवर क्या है, खाता है, सोता है, यस, बच्चों को जन्म देता है, लड़ता है, हाँ, खाने के लिए, परिवार के लिए लड़ता है। वही तो आप भी कर रहे हो। लेकिन आप अगर भक्ति कर रहे हो, हमारा जन्म मानव का जन्म इसलिए मिला भक्ति के लिए। अच्छा सा इंटरव्यू है, बाल क्यों निकालते हो? लेकिन हाँ, नहीं नहीं, वो बाल इसलिए है, वो अलग अलग से बता रहे थे कि भाई सुंदरता, बार बार आईने के सामने हम जा रहे, हाँ, घंटों टाइम वेस्ट कर रहे हैं बाल, तो वो बोल रहे हैं हम हम एकदम क्लीन रहना चाह रहे हैं, इसलिए जो है सो स्वच्छ रहना चाहिए। ये सब सुंदरता तो असली सुंदरता नहीं है, एक ना एक दिन तो ये सब जाने का है। तो डेफिनेटली ये तो अलग बात है, मैं आपको इंटरव्यू what interview आपको सबको भेज दूंगा। हम ये बार बार समझना चाहिए कि हम कितना भी पैसा आ जान दो, लेकिन हम आ, वो कल हम लोग देखे थे ना, चार प्रकार के प्रॉब्लम्स, जरा जन्म वृद्धि व्याधि से बचते हैं, बच, बच नहीं सकते। हर एक के हृदय में ना भगवान बसे हुए हैं, हर एक भी ना, यस, लेकिन हम भूल गए हैं। तो ये Krishna चेतना क्या है, आपकी मूल चेतना में आपको वापस लेके आ रहा है। हम लोग समझ रहे हैं एंजॉय एंजॉय एंजॉय, कुछ भी नहीं है भैया, आपको याद दिला रहे हैं, आपके परमा, परमात्मा आपके साथ है। तो ये धर्म क्या है, हम त, हम आज तक समझ रहे हैं धर्म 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 धर्म। तो धर्म कितने प्रकार के हैं, कोई बता सकते हैं धर्म क्या है? हम्म, एनीवन। धर्म जनरली बोलते हैं ना, कल भी हम लोग देखे हैं, आ, भगवान धर्म के लिए, धर्म की स्थापना के लिए आते हैं। तो धर्म क्या है प्रभु? एनीवन। अभिषेक प्रभु आप शांत है, अभी तक कुछ कोई बात नहीं करे हैं। दीपा आहूजा माता जी, दर्शन है मात प्रभु, ब्रिजपाल सिंह प्रभु, हरिबोल, ब्रिजेश आर्य प्रभु आप भी है क्लास में, क्या बात है, Hare Krishna प्रभु। और जुरावन सिंह ठाकुर प्रभु, इतने लोग हैं, मैं सिंपल सा प्रश्न पूछ रहा हूँ, धर्म क्या है आपके हिसाब से? जब हमको ये धर्म क्या है मालूम हो गया, हमारा जीवन सार्थक हो जाता। मैं इतने लोगों को, कोई लोग शांत है इतना आज क्यों क्लास? हाँ, राखी माता जी और रमेश कुमार प्रभु, और कौन है, रमेश चंद्र शुक्ला प्रभु, इतने लोग हैं। अग्निहोत्री आपके नाम में, हरि बोल प्रभु, Hare Krishna प्रभु। कोई हैंड रेज नहीं कर रहे आज, यार करे या पता नहीं, मेरे को नहीं दिख रहा क्या। हरि बोल, सॉरी प्रभु। यशपाल सिंह प्रभु, मैं आपको नहीं देखा भैया प्रभु। हाँ यस, Hare Krishna प्रभु, बोलिए प्रभु, धर्म क्या होता है? अनम्यूट करो प्रभु आप।
Hare Krishna, मेरी आवाज नहीं आ रही क्या?
कर्म ही धर्म है प्रभु जी।
कर्म ही धर्म है, वर्क इज वर्शिप। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं प्रभु, को-, आपका टेक अवे वो है प्रिय कुमार प्रभु, लेकिन भगवान क्या बोल रहे हैं वो देखेंगे हम। यशपाल प्रभु, आरती माता जी मैया बोलिए, प्रेम सिंह प्रभु,
Hare Krishna जी, Hare Krishna
हाँ हाँ यशपाल प्रभु बोलिए प्रभु, जब से आपको विकल्प दिया गया बोलिए ना, आपका विचार प्रकट कीजिए।
जी।
हाँ, अच्छा है, अच्छा है, बुरा है, बुरा है, बोलिए।
हाँ जी। ध- धर्म एक्चुअली धर्म है कि जो हम अच्छा कर्म करते हैं वही धर्म है।
अच्छा, तो अगर अच्छा कर्म करके करके हम ज्यादा से ज्यादा कहाँ जाएँगे?
जी।
पुण्य कमाएँगे, पुण्य कमा के हम ज्यादा से ज्यादा स्वर्ग जाएँगे। तो हमारा जीवन का लक्ष्य अच्छे कर्म करके स्वर्ग जाना है क्या?
जी जी। हमारे हमारे पूर्वज हमें जब भी हम अच्छा कर्म करते थे तो यही बोलते थे कि बेटा अच्छा कर्म करो, ये
Hare Krishna.
अ- अच्छा ठीक है, डन डन, समझ गया, एक्सेलेंट एक्सेलेंट।
धर्म है। तो हमें यही ज्ञात है कि जी जी।
हमारे पूर्वज ले सब लोग भी, इवन माँ बाप भी यही बताते हैं कि भाई बुरा मत करो, अच्छा करो। इवन गांधी जी भी हमको बताए कि बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो। यस, अच्छा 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 अच्छा, चलो ठीक है, ये आपका टेक अवे, कोई बात नहीं प्रभु। आरती माता जी बोलिए, माता जी आपका टेक अवे क्या है?
Krishna प्रभु।
जी प्रभु जी, जो भी हम कार्य कर रहे हैं हम अपने साथ साथ उसमें हमारा समाज का भी कल्याण हो, उसे धर्म कहा जाता है।
अच्छा, तो मैं समाज के लिए, यस, मैं महिलाओं के लिए महिला मोर्चल मंडी, म-, म-, वही क्या बोले, महिला मंडली की अध्यक्ष बनूँगी, महिलाओं के लिए लड़ूँगी, गरीबों के लिए मैं लड़ूँगी। यस, हाँ, समाज सेवा, फिर से आप समाज सेवा पे ही आके रुके हैं। ओके, कोई बात नहीं। प्रेम सिंह प्रभु आपका टेक अवे क्या है?
हाँ जी, Hare Krishna प्रभु जी।
Hare Krishna प्रभु, मेरे को नहीं मालूम प्रभु धर्म क्या है।
Hare प्रभु जी, धर्म है भगवान को जानना और भगवान से प्रेम करना, ये धर्म है हमारा।
हम्म, या अच्छा, ये आपका टेक अवे प्रेम प्रभु। अरे बोल। सीमा माता जी आपका टेक अवे क्या है माता जी?
अ, धर्म का मतलब, Dharma is a way of life.
अच्छा, Dharma is a way of life, धर्म हमको ये बताता है कैसा जीना, ये आपका टेक अवे है। और, और कुछ बोलना चाह रहे हैं, ऐड करना चाह रहे हैं? अब कैलाश प्रभु आप भी हैंड रेज करें, क्या बात है, बोलिए प्रभु।
Hare Krishna प्रभु जी।
Hare Krishna प्रभु, धर्म क्या है?
अ, धर्म मेरे हिसाब से ये है कि भगवान की भक्ति करते हुए अपने कर्म को करना आसक्ति के साथ।
अच्छा, आ सकती नहीं रहे सब कर्म करना। ओके प्रभु, ये आपका टेक अवे। ब्रिजेश प्रभु, ब्रिजेश सिंह प्रभु, आपका टेक अवे क्या है प्रभु, धर्म क्या है? अनम्यूट कर सकते हैं, आपको विकल्प दिया गया है। फिर अमित श्रीवास्तव प्रभु नहीं कर रहे क्या आप लोग? अमित प्रभु, हाँ जल्दी बोलिए।
Hare Krishna प्रभु।
Hare Krishna प्रभु, अमित प्रभु बोलिए।
धर्म प्रभु लोगों को भगवान की भक्ति के लिए अग्रसर करना।
वाह, तो लोगों को करते जाएँगे, अगर लोगों को खाली भक्ति बताएँगे तो हमारा उद्धार कैसा होगा?
तो ठीक है, ये आपका टेक अवे है, कोई बात नहीं।
Hare Krishna प्रभु।
ब्रिजेश, ब्रिजेश सिंह प्रभु, Hare Krishna. भक्ति क्या है प्रभु, धर्म क्या है?
Hare Krishna प्रभु। प्रभु मेरा टेक अवे है कि कर्म के साथ साथ भगवान को भी बीच में रखना, भगवान को जोड़े रखना, अच्छे कार्य करना।
ब्रिजेश प्रभु हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। Thanks प्रभु, आपको याद है। तो अब हम लोग देखेंगे धर्म क्या है। धर्म हम लोग समझते हैं जो, अ, मन में आया वो समझ लिए, यही धर्म है प्रभु। लोगों की मदद करना धर्म है। हाँ, धर्म तो यही है, देखो अच्छा रहना, देखो यस ये सब तो ठीक है, लेकिन धर्म कितने प्रकार के होते हैं आज थोड़ा सा ब-, हमारे शास्त्रों में क्या बताया गया धर्म के बारे में वो भी देखेंगे आज हम, ठीक है ना। भगवान बोल रहे हैं धर्म की स्थापना के लिए मैं आ रहा हूँ, हाँ, तो वो धर्म क्या है धीरे धीरे से हम लोग आएँगे अब। तो धर्म कितने प्रकार के होते हैं वो आप मैं आप अच्छा सा डिस्कस करेंगे। एक व्य-, जो अधर्म बोलते हैं, जो विधर्म रहता है पहला, हाँ, यानी शास्त्रों के विरुद्ध, शास्त्रों में ये जो नहीं बताया गया हम वही करेंगे। तो जैसा अभी प्रभु जी बोल रहे थे, नहीं बुरा, बुरे काम करना ये सब अधर्म है। और एक परधर्म रहता है। परधर्म यानी धार्मिक सिद्धांत जिनके लिए, हम्म, कोई, हाँ, अयोग्य परधर्म, हाँ, इसके लिए क्या है धार्मिक सिद्धांत जिसके लिए कोई अयोग्य है। और अप अपधर्म रहता है, उपधर्म रहता है भौतिक रूप से दूसरों की मदद करना। मैं जैसा माता जी मैं तो सबके लिए हेल्प करूँगा जीवन भर, यस ये एक है। छल धर्म, धोखा से भी एक धोखा देने की प्रवृत्ति रहती है, वो भी उसको धर्म के कैटेगरी में बताया गया। धर्माभास, जैसा पॉलिटिकल लीडर क्या करते हैं, अपने आप को एक अच्छा सा यस मैं ये व्हाट पैसा बहुत सारा कमाते हैं, लेकिन बाहर से कैसा दिखावा करते हैं, मैं तो आम आदमी नहीं, मैं तो व्हाट धर्म पूर्वक कर्म कर रहा हूँ, मेरा चोला देखो, मैं एकदम ऐसा कर रहा हूँ, धार्मिक हूँ, लेकिन पीछे से अधर्म के सब काम करते हैं। लेकिन ये परधर्म तो देख लिए, अ, उपधर्म देख लिए, छल धर्म देख लिए, अब परोधर्म क्या है? परोधर्म यानी आत्मा का शाश्वत धर्म। तो ये आत्मा का शाश्वत धर्म क्या है प्रभु? शरीर के लिए तो धर्म रहता है, यस। तो हम ये जानना, हमारे को शास्त्रों में क्या बताया है, पूरी Bhagwat Gita में भगवान बोल रहे मेरी प्रसन्नता के लिए युद्ध लड़ो। सवै पुंसम परो Dharma यतो भक्तिर अधोक्षजे अहैतुकी अप्र ही ही अप्रतिहता ययात्मा सुप्रसीदति। क्या बोल रहे हैं भगवान भागवतम में पहले स्कंद में दूसरे अध्याय का छठवां श्लोका में क्या बोल रहे हैं? मानव, समस्त मानव के लिए सर्वोच्च धर्म क्या है? हम्म, आ, जिसके द्वारा मनुष्य भगवान की प्रेममयी भक्ति को प्राप्त कर सकता है और इस तरह की भक्ति सेवा स्वयं को पूरी तरह से संतुष्ट करने के लिए प्रेरित और निर्भी निर्बाध निर्बाध होना चाहिए। यानी हम भगवान की सेवा करना ही हमारा धर्म है। भगवान जो बताए हैं धर्मंतु साक्षात भगवत प्रणीतम, भगवान का रास्ता जो बताए है वो ही धर्म है।
भगवान ऑलरेडी हमको बताए ये क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या सही है, क्या गलत है। तो हम लोग कभी स्त्री, मैं तो स्त्री हूँ, मैं तो पुरुष हूँ, मैं आ, क्या हूँ, उपाधियों में है हम लोग। कभी हम समझ रहे हैं मैं पति बन गया हूँ, कभी मैं पत्नी, कभी मैं सास, कभी ससुर, कभी मैं कैश what bank का मैनेजर हूँ, मैं कंपनी का सीए हूँ, चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, सब उपाधियों में है। तो भगवान बोल रहे हैं सर्व उपाधि विनिर्मुक्तम, आ, सिर्फ क्या करो, मेरी सेवा करो, ये धर्म है तुम्हारा। ये, ये जन्म में तुमको ये उपाधि दिया गया कि तुम टीचर है ये जन्म में। जब तुम मृत्यु को प्राप्त होते तुम्हारा नेक्स्ट जन्म क्या मिलता तुमको नहीं मालूम। नेक्स्ट जन्म फिर चपरासी का मिलता यानी तो what CM का मिलता नहीं मालूम। आज अमेरिका के तुम प्राइम मिनिस्टर हो, कल अमेरिका के ही देश में, अ, वही, वही, वही वो गलियों में कुत्ता बन के, अ, फिरोगे। क्यों? भगवान बोल दिए ये चोला है, चोले के उपाधियों में नहीं रहना है। चोले को मनोधर्म, मन में आया धर्म, सबको अच्छा, यस अच्छा तो करना है। भगवान के बारे में अगर नहीं कर रहे हैं सेवा तो भगवत धाम कैसा जाएँगे? सबको अच्छा कर रहे प्रभु जी, मैं अन्न दान दे रहा हूँ, हाँ, व्हाट, अ, वृद्धाश्रम में जाके पैसे दे रहा हूँ। अरे भैया सब कर रहे हैं, अनाथ आश्रम को भी मेंटेन कर रहे हैं, हॉस्पिटल खोल रहे हैं, लेकिन भक्ति नहीं कर रहे हैं। भगवत धाम जाएँगे क्या? नहीं जाएँगे। स्व परो धर्म, भगवान बोल रहे हैं मेरे लिए कर्म करो, मेरी सेवा करो, then मेरे धाम में तुम आ जाओ। वो उनके बारे में मैं चिंता करूँगा। यस, आपको अन्नदान करना है, मेरा प्रसाद सबको बांटो। आपको वृद्धाश्रम में जाके कुछ सेवा करना है तो उनको ये बताओ, देखो जितना तुम मेरे बच्चे मेरे बच्चे बोल के जीवन भर अपना अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिए ना बच्चे, वो बच्चे तुमको आज वृद्धाश्रम में डाल दिए। अब तो भी नींद में से जागो, भक्ति कर लो, ये जगाओ। That is what भगवान हमको क्लियरली बोल रहे हैं। शास्त्रों में बोला गया कि भाई मेरी वाणी सुनो, लेकिन हम हैं कि मैं, मेरी मर्जी, मैं चाहे ये करूँ, मैं चाहे वो करूँ, मेरी मर्जी। भैया हमारी मर्जी नहीं चलेगी। भगवान जो बोले बताए हैं, हैं शास्त्रों में, उनकी मर्जी चलेगी। भगवत गीता में जो बोले उनकी मर्जी चलेगी, ठीक है ना। अब देखो क्या बोल रहे हैं, कायेन मनसा बुद्ध्या। अब Yogi जन आसक्ति रहित होकर शरीर, मन, बुद्धि तथा इंद्रियों के द्वारा केवल शुद्धि के लिए कर्म करता है। तो ज्यादा से ज्यादा Yogi लोग क्या करते हैं, मैं सबसे आसक्ति, यह सबसे आसक्ति करके छोड़ दूँगा, लेकिन ज्यादा से ज्यादा उनको, हम्म, शुद्धि मिलती है। बोल तो, अ, शरीर, मन, बुद्धि तथा इंद्रियों को के द्वारा वो क्या करते हैं, शुद्धि को प्राप्त होके धीरे धीरे से वैसे कर्म करते हैं। एंड बहुत टाइम लगता है, लेकिन हम, हमारे लिए एक भक्त के लिए ये सब करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ भक्त भक्ति में रहेगा, डेफिनेटली भगवत धाम जाएगा। युक्त कर्म फलम त्यक्त्वा शांतिम अपनोति नैष्ठिकम निश्चल भक्ति शुद्ध शांति प्राप्त करती है। मेरे को शांति नहीं है क्योंकि आपके जीवन में भक्ति नहीं है, और क्योंकि वह समस्त कर्मफल मुझे अर्पित कर देता है, मुझे यानी Krishna भगवान को अर्पित कर देता है। किंतु जो व्यक्ति भगवान से युक्त नहीं होता है, जो व्यक्ति भगवान से जुड़ता नहीं, सब छोड़ देता है लेकिन भगवान को अपना नहीं बनाता है, सब अच्छे काम करता है, भगवान को अपना नहीं बनाता है, तो क्या बोल रहे हैं, जो अपने श्रम का फल कामी है वह बंद जाता है, वह फिर से ये भवकूप में गिर जाता है। ठीक है ना, भगवान बोल रहे हैं ना, फलों को बिल्कुल ये सब छोड़ दो, मेरे लिए सेवा करो, मेरे को समझो मैं कौन हूँ। शरीर नौ द्वारों का है, वो तो हमको मालूम है, थोड़ा सा हम लोग थोड़ा जल्दी देखेंगे अब। सर्वकर्माणि मनसा संन्यास्ते संन्यायस्ते सुखम वसी नवद्वारे पुरे देही। भगवान बोल रहे हैं नवद्वारे पुरे देही नैव कुर्वान्न कारय कारयान। क्या बोल रहे हैं, जब देहधारी जीवात्मा अपनी प्रकृति को वश में कर लेता है और मन से समस्त कर्मों का परित्याग कर देता है, तो वह नव द्वारे वाले शरीर में बिना कुछ किए कराए सुखपूर्वक रहता है। कितना बोल रहे हैं देखो, अपनी प्रकृति को वश में कर लेता है और मन से समस्त कर्मों को परित्याग। भगवान बोल रहे हैं मन से अटैच मत हो। हाँ ठीक है, आपका जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है करो, लेकिन उसमें आसक्ति। अरे भैया आप बोलते हैं मेरा घर मेरा घर, बिल्डिंग को बताते हैं मेरा, अरे भैया ईंट किसका है, पानी किसका है, जो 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 जहां पे तुम घर बने हो वो घर धरती किसकी है, सब तो भगवान का ही है, तो तुम्हारा क्या है। भगवान आगे जाके बोलते हैं कि पंद्रहवें क्रमांक के पंद्रहवें अध्याय के पंद्रहवें श्लोका में जो बुद्धि है वो भी मैं दिया हूं, भूल रहे हो मैं दिया हूं, सब चीज भगवान का है। हाँ, समझना चाहिए। तो मन से किसी से भी आ, प्रभु आसक्ति नहीं लगाना चाहिए, आसक्ति भगवान में, विषयों में नहीं। आज का कॉन्सेप्ट। और शरीर के ये नौ द्वारे क्या हैं? दो आंख, दो नथुन, दो कान, दो, एक मुंह, गुदा और लिंग या उपस जो भी बोलो, ये सब एक नौ द्वारों वाले शरीर है ये, ठीक है ना। हमको सिर्फ भगवान को स्मरण करने के लिए मिला है। आगे बढ़ेंगे। <clears throat> किंतु जब कोई उस ज्ञान से प्रबुद्ध होता है जिससे अविद्या का विनाश होता है, तो उसका ज्ञान से सब कुछ उसी तरह प्रकट हो जाता है जैसे दिन में सूर्य से सारी वस्तुएं प्रकाशित हो जाती है। अब हमको ये ज्ञान आ गया कि भगवान ही सब कुछ है। हाँ, भगवान कने जाना ही हमारे जीवन का लक्ष्य है। मैं समझता था मेरा जीवन का लक्ष्य इंजीनियर बनना, डॉक्टर बनना, पैसे वाला बनना, नहीं, मेरा जीवन का लक्ष्य नाम कमाना नहीं, एक ना एक दिन तो मेरे को छोड़ के जाना है, तो मेरे जीवन का लक्ष्य मेरे को मालूम हो गया, ज्ञान। तो ये मैं जिसको विद्या समझ रहा था वो अविद्या है। तो अविद्या क्या है? जहाँ पे Krishna नहीं है, भक्ति नहीं है, भगवान के पास में वापस जाना हमको नहीं मालूम, वह सब अविद्या है। ये जितना भी हम विद्या पढ़ रहे हैं वो भौतिक, हमारे इंद्रियों को कैसा करूं, अच्छी नौकरी कैसा मिलती, अच्छा पैसा कैसा कमाऊं, अच्छा पैसा जब कमाऊंगा अच्छे से फाइव स्टार होटल में जाऊंगा, मैं सेल्फी लेऊंगा, अच्छा सा सबको बताऊंगा, देखो मैं अच्छा सा खर्चा कर रहा हूं, तुम लोग भी ऐसा पैसे कमाओ। मैं सिंगापुर जाऊंगा, गोवा जाऊंगा, सबको बताऊंगा, अच्छी सी सेल्फी डालूंगा और सब लोग, तुम लोग भी ऐसा पैसे कमाओ, तुम लोग भी क्या करो, ऐसा बड़े बड़े शहरों में जाके खर्चा करो। ये आजकल हम लोगों का ट्रेंड चल रहा है। अरे भैया सेल्फी डालना है तो वो डालो, देखो मैं वृंदावन को गया, मंदिर को गया, मंदिर में कुछ सेवा कर रहा था, अन्नदान कर रहा था, मंदिर का प्रसाद बांट रहा था, आ, ये है। हाँ, सेवा करके हम क्या बता रहे हैं, हाँ, दो हजार का बिल मैं बड़ी होटल पाँच फाइव स्टार के पता नहीं कितने कितने स्टार रहते हैं, तो वो बड़े बड़े होटलों में मैं गया और वहाँ सेल्फी डाल रहा हूँ। तो ये गलत है, गलत है। भगवान के लिए हम समझना चाहिए कि ये जैसे ही हमको ये ज्ञान हमारे हृदय में आ जाता है, जैसा सूर्य आते कि क्या हो गया, अंधेरा पूरा चले जाता है, लेकिन हम हैं कि दरवाजे बंद करके बोल रहे हैं भगवान नहीं है, सूर्य का प्रकाश कैसा आएगा? आप दरवाजे खोलो, खिड़की खोलो, आपके घर में सूर्य का प्रकाश आएगा। तो भगवान है कब मालूम होगा? आपके मन के, आपके हृदय के दरवाजे खोलो, भगवान है, दिखेगा, ये रिवील होगा। दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाश ही तो भगवान परमात्मा हमारे हृदय में है, लेकिन धीरे धीरे से आपको मालूम होता है। और आगे बढ़ेंगे तो ये हमारे आचार्य का एक अच्छा सा कीर्तन करके देखो कितने लोगों को परिवर्तन करें। अब आगे बढ़ेंगे। अब और क्या बोल रहे हैं, जब मन, बुद्धि, श्रद्धा तथा शरण सब कुछ भगवान में स्थिर हो जाता है, तब वह पूर्ण ज्ञान द्वारा समस्त कल्मष से शुद्ध हो जाता है और मुक्ति के पथ पर अग्रसर होता है। भगवान धीरे धीरे से मुक्ति के बारे में बोल रहे हैं, तो ठीक है ना, मन और बुद्धि, श्रद्धा, शरण सब कुछ भगवान में स्थिर हो जाता है। देन हम लोग पूर्ण ज्ञान से, पूरा ज्ञान से हम लोग किसमें आते हैं, आ, हम ये समस्त कल्मष से शुद्ध होके भगवान की मुक्ति के पथ पे आते हैं, भगवान बोल रहे हैं। अब वो मुक्ति क्या है, क्लास के अंत में देखेंगे। विद्या विनय संपन्ने ब्रह्माणे गविहस्तिनी, यहाँ पे क्या बोला गया, सुनी चैव स्वपाके चाह पंडिता समदर्शिनः, कि एक हमको कैसा रहना चाहिए, भेदभाव नहीं करना चाहिए। क्यों भगवान बोल रहे हैं, ये श्लोक अठारहवां क्रमांक का श्लोक क्या बोल रहे हैं, विनम्र साधु पुरुष अपने वास्तविक ज्ञान के कारण एक विद्वान तथा विनिम्र विनीत ब्राह्मण गाय, हाथी, कुत्ते तथा चांडाल को समान दृष्टि से देखता है। जो एक साधु पुरुष होता है। क्या रहता है? कुत्ते में भी क्या है? अरे भैया कुत्ता भी तो भगवान का ही बना हुआ है, उसमें भी परमात्मा है। हाँ, ब्राह्मण यस वो कोई ग्रेट नहीं है, उसमें भी परमात्मा है। चांडाल जो इतना नीच कर्म करता हम लोग बोलते हैं, वो भी परमात्मा। ऐसा हर कोई जीव यहाँ पे प्रकृति में है, सब भगवान के ही अंश है। हम हमारे परिवार में किसी को दिल दुखाते हैं, कटु वचन बोलते हैं, किसी को रुलाते हैं बार बार, नहीं करना चाहिए, कोशिश करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। क्यों? उसके भी मन में परमात्मा बैठे हुए हैं, हम उसको तकलीफ दे नहीं दे रहे हैं, हमारे परमात्मा रूठ रहे हैं। कितना जितना हो सके उतना हम भगवान जब कभी कोई गुस्सा देखो, अब Ram ji एग्जाम्पल, Krishna ji एग्जाम्पल, ये सब हमको हमारे लाइफ में उतारना चाहिए, ठीक है ना। किसको भी हर्ट नहीं करना, सबको समान देखना, ये आज का टेक अवे है। इसलिए भक्त कभी भी चींटी को मारने के लिए भी सोचता है, जैसा मृगारी समझ रहा था, ठीक है ना। हर एक को समभाव से देखना है। और आगे बढ़ेंगे और क्या बोल रहे हैं, ऐसा मुक्त पुरुष भौतिक इंद्रिय सुख की ओर आकृष्ट नहीं होता। जो मुक्ति के लिए रास्ते पे आगे आगे बढ़ता है ना साधु पुरुष, आ, सबको समभाव देखता है ना, वो आ, किसी से इंद्रिय सुख में इसको दिल नहीं लगता। अपितु सदैव समाधि में रहकर, समाधि यानी वो समाधि नहीं है चार रूम में बंद कर लिए, वो समाधि नहीं है। जहाँ गृहस्थ जीवन में भी किसी में विषयों के प्रति हमारा मन नहीं जाना, आसक्ति नहीं जाने देना, आसक्ति भगवान के पास में मोड़ना। प्रभु जी आसक्ति तो आसक्ति ऐसी है, आसक्ति आ तो सकती, जा नहीं सकती। यस, आसक्ति किस पे रहना? Krishna पे, विषयों में नहीं। अपितु सदैव समाधि में रहकर अपने अंतर में आनंद का अनुभव करता है। इस प्रकार स्वरूप सिद्धि भक्ति परब्रह्म में एकाग्रचित्त होने के कारण असीम सुख भोगता है, सुख उसको मिलता है। एंड फाइनली आज पता नहीं टाइम कितना है, ठीक है, हम लोग कल या परसों देखेंगे हरिदास ठाकुर जी का कहानी, आज नहीं देख पाएंगे। आज हम लोग थोड़ा सा ये अध्याय कंप्लीट कर देंगे। तो ये श्लोका में क्या बताया गया प्रभु जी, यहाँ पे स्वयं भगवान क्या बताए बाईसवें क्रमांक के श्लोका में, यही संस्पर्शजा भोगा दुख योनय एवते, यानी हम बुद्धिमान मनुष्य दुख के कारणों में भोग नहीं लेता, जो कि भौतिक इंद्रियों के संसर्ग में से उत्पन्न होता है। हे कुंती पुत्र, ऐसे भोगों का आदि तथा अंत नहीं होता है, अतः चतुर व्यक्ति उनमें आनंद नहीं लेता है। भगवान कितना अच्छा बोल रहे हैं। जैसे ही हम विषयों में, आ, ऐसे विषयों इंद्रियों के सुख के लिए विषयों को टच करे, किसी को अगर जस्ट टच करे, हेलो हाय टच, जैसे ही हम लोग टच करें then finally हमारा क्या हो जाता है, उसमें यही संस्पर्शजा भोगा, भोग करने की इच्छा बढ़ जाती है। हम आ, जितना भी भोग करने की, अब समझो हमारे सामने से मैं और क्या बोलते हैं, हम्म, मर्सिडीज बेंज, मर्सिडीज बेंज को अच्छा सा हम देखे हैं, बाजू जाके उसके बा-, बाजू से एक स्क्रीन व्हाट, अ, सेल्फी उतर गए, उसको अच्छा सा टच करे हैं। अब हमारा दिल बोल रहा है अरे वो खरीदूं, चाहे मैं लोन लूँगा लेकिन खरीदूँगा, लोन के लिए उसका डबल पैसे भरूँगा लेकिन मेरा भरूँगा, ले, लेऊँगा। तो क्या हो गया, हम जैसे ही टच करे ना, हमारे मन में क्या हो गया, भोग करने की इच्छा हो गई, वो हमारे दुख का कारण होता है। भगवान बोल रहे हैं ना, जो भी इंद्रियों के लिए आप जैसे ही संसर्ग किसी से टच करोगे देन फाइनली वो दुख का कारण है। तो हमारे दुख का कारण हम ही भूख न, ढूंढ ले, ढूंढ ले बोलते हैं, अ, हम ही दुख का कारण को, यस वेर आर यू, जैसा एक मेंढक क्या करता है, हाँ, प्रजल्पा यानी मे-, मेंढक क्या करता है, पुकारते रहता है, पुकारते रहता है, पुकारते रहता है, हाँ, टर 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 टर, अल्टीमेटली सांप को मालूम हो जाता है मेंढक कहाँ है, मेंढक को जाके खा लेता है। तो वैसा ही इंद्रियों को जितना हो सके हम उतना रोकना चाहिए। जैसा कि यहाँ पे एग्जाम्पल है, जो, जो कीट पतंगिया जिसको बोलते हैं, वो क्या करते हैं, आंच को रात के समय पे देखते हैं, लाइट को देखते हैं, वो जाके उसको खाने का फल है ऐसा जाके आंच में वो खाने का फल है फल समझ के वो जाते हैं, लेकिन उसके पर जल जाते हैं और वो मर जाता है। तो यानी इंद्रियों को वश में नहीं है, वो करने गया, मृत्यु को प्राप्त हो गया। मच्छी अच्छा सा समुद्र में थी, लेकिन जब शिकारी आया, कुछ लगाया, देन वो खाने की इच्छा जाग गई, भोग करने की इच्छा जाग गई, मच्छी शिकारी के जाल में फंस गई। और एक हाथी, हाथी को फंसाना है तो क्या करते हैं, एक हथनी को, हथनी को क्या करते हैं, सामने उसको हथनी को बता, भ-, बताते हैं, हथनी के चक्कर में I love you, when finally हाथी भागते जाता, भागते जाता, भागते जाता, वो ये नहीं देखता कि सामने गड्ढा है, वो हथनी को बाजू से हटा देते हैं, हाथी जाके, अ, गड्ढे में गिर जाता, उसको पाँच दिन दस दिन ऐसा कई दिनों तक भूखा रखा जाता, फाइनली उसको सर्कस में लाया जाता। तो इसलिए ही ये विषयों के प्रति जितना भी हमारा आकर्षण बना हुआ है, मैं भोगूँगा, मैं भोगूँगा, मैं एंजॉय करूँगा, मजा मजा मजा, आखिरी में सजा, ठीक है ना। ये विषयों के प्रति मेरे को मजा आ रहा है, देन वो सजा है हमारे लिए। कौन बोल रहे हैं? भगवान बोल रहे हैं। आगे बोलेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो ये जितना भी विषय है विष के समान है, जितना हो सके उतना हम अवॉइड करना है। हमारा पतन होता है भक्ति में। और लास्ट श्लोका तेईसवां क्या बोल रहा है, लास्ट नहीं, इसके बाद में एक और एक श्लोका है, शांति कैसे मिलती है वो देखेंगे। यदि इस शरीर को त्यागने के पूर्व कोई मनुष्य इंद्रियों के वेग को सहन करने के तथा इच्छा एवं क्रोध के वेग को रोकने में समर्थ होता है, भगवान क्या बोले, इंद्रियों के वेग को जो रोकता है, इच्छा और क्रोध को रोकता है, और आ, तो वह इस संसार में सुखी रहता है। कौन सुख है? जिसको गुस्सा नहीं है, जिसके कोई इच्छाएँ नहीं है।
सिर्फ भक्त की एकमात्र इच्छा रहती है भगवान को क्या करके मैं प्रसन्न करूं, बस। हम्म, न धनम न जनम न सुंदरीम कविताम वा जगत ईश कामये मम जन्मानि जन्मनीश्वरे। कितना अच्छा श्लोका है हमारे शास्त्रों में। व्हाट हमारे चैतन्य महाप्रभु हमको दिए, मेरे को ना तो धन चाहिए, ना तो सुंदर स्त्री चाहिए, ना तो मैं व्हाट फॉलोअर्स चाहिए। मैं फेसबुक में वीडियो डालूंगा सब मेरे फॉलोअर्स रहेंगे, नहीं मैं यूट्यूब में डालूंगा मेरा जीवन हाँ, सब लोग लाइक करेंगे, फॉलो करेंगे। क्या मेरा जीवन इसलिए है? यूट्यूब में वीडियो, वीडियो डाल के सब लोग यू आर ग्रेट, फेसबुक में यू आर ग्रेट लाइक आ रहा है, लोग बोलते हैं मैं जब स्टेटस डालूंगा इतने लोग देखेंगे। नहीं, लोगों को, मेरे को कोई फॉलोअर्स नहीं चाहिए, सिर्फ मेरे को क्या चाहिए भगवान, अहितु की भक्ति चाहिए, तड़पना चाहिए, ना तो मेरे को कोई इच्छा नहीं है, आ, सिर्फ मेरे को सिर्फ आप चाहिए। काना आपका का, आ, काना हरि चरण दुखहरण मेरे को मालूम हो गया, सिर्फ मेरे को आपके चरण चाहिए। प्लीज ये हमारा भाव रहना चाहिए। और क्या बोल रहे हैं, हम्म, जो अंतकरण में सुख का अनुभव करता है और जो कर्मठ है, अंतकरण में स्म-, रमण करता है, जिसका लक्ष्य अंतर्मुखी होता है और वह परम परब्रह्म में मुक्त पाता है और अंततः गव्य ब्रह्म को प्राप्त होता है। भगवान बोल रहे हैं मेरे को प्राप्त होता है जो ऐसा अनुभव करता है अंदर ले इंटरनली। तो शांति, शांति कैसी मिलती है हमको? जीवन में शांति नहीं है, सब है शांति नहीं है, पैसा है शांति नहीं है, सब कुछ है मेरे पास में, आज मेरे पास में पैसा है, बंगला है, हीरे है, मोती है, गाड़ी है, सब है, शांति नहीं है। क्यों? शांति का सूत्र भूल गए हैं। शांति का सूत्र क्या है? भोक्ताराम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सुहृदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा माम शांतिम रक्षति। भगवान बोल रहे हैं मैं समस्त यज्ञों तथा तपस्याओं का परम भोक्ता हूं, ऐसा तुम समझो, मैं ही भोक्ता हूं। ये सब तुम एक ना एक दिन छोड़ के तो जाओगे ना, ये सबका भोक्ता मैं हूं, समस्त लोकों और देवताओं का भी परमेश्वर मैं, हाँ, और सभी जीवों का सुहृद, सुहृद यानी मैं फ्रेंड हूं तुम्हारा, ऐसा समझो, मेरे को अलग मत समझो। एक पूजा के कमरे में रख दिए मेरे को, हाँ, छोटी सी कटोरी, छोटा सा गिलास, हाँ, वो भी मेजरमेंट लगा के, बस इतने गिलास में हम पानी, अरे भैया परिवार वाले हैं, हाँ, वो भी, हाँ, वो भी हमारे हितैषी है, ऐसा जानना है हमको। भगवान को, देवताओं को, समस्त जीवों का उपकारी एवं हितैषी जानकर मेरी, मेरी भावना में पूर्ण रूप भौतिक, पूर्ण पुरुष भौतिक दुखों से शांति का लाभ मिलता है। कब? भगवान को अपना समझे तो। ये सब सृष्टि का भोक्ता भगवान है। यज्ञ भी कर रहे उनको प्रसन्न करने, सेवा भी कर रहे उनको भी प्रसन्न करने। अब रियल पॉइंट क्या है, ये मुक्ति क्या है, कोई बता सकते हैं? हम्म, मुक्ति क्या है वो डिस्कस करेंगे। तो एक भग-, एक जो भ-, भक्त नहीं रहता है वो क्या करता है, ये मैं पैसा, पैसा मेरा है, मैं, मैंने कमाया, और ये प्रॉपर्टी मेरी, ये कार मेरी, ये सब चीज मेरा मेरा बोलता है। लेकिन भक्त क्या बोलता है, ये सब Krishna की दया से मैं कमाया, मेरे पास में जो भी है Krishna का आशीर्वाद है।
और एक जो भक्त नहीं रहता, उसका घर अगर टूट जाता है तो वो क्या बोलता है? रोता है, मेरा घर टूट गया। लेकिन भक्त बोलता है, क्या बोलता है? ये तो Krishna की इच्छा है, हाँ आज उन्हों उनकी इच्छा से मेरे को घर मिला, ठीक है टूट गया, फिर वो भगवान दे देंगे। वो हमेशा भरोसा Krishna पे से टूटता नहीं। क्यों? पंच पांडवों को कितना दुख आया, कभी भी वो भगवान को भूले क्या? नहीं भूले। बार बार भगवान की उंगली पकड़ के रखे, ठीक है ना। सोने को कितना जलाया जाता, तपाया जाता, फिर उसको अच्छा सा मारा जाता, फाइनली एक आभूषण बनाया जाता। वैसा दुख आए तो भगवान कभी भी ये समझता, भगवान की उंगली नहीं छोड़ता, ठीक है ना। और एक पत्थर को कितना मारता, शिल्पी मार मार के मूर्ति बनाता। ये सब क्या है हमारे जीवन में, हाँ, अच्छे से एग्जाम्पल है। अब हम देखेंगे ये लोग भागते हैं कहीं के लिए, मुक्ति के लिए। तो ये मुक्ति क्या है, कोई बता सकते हैं? ये है मानव शरीर का उचित उपयोग। यस, हमारा उचित उपयोग क्या है? भगवान की सेवा करना है। हम्म, हम लोग आगे बढ़ेंगे अब। <clears throat> मुक्ति क्या है? हाँ, Hare Krishna माता जी एंड प्रभु जी, मेरी आवाज आ रही है सबको?